नमस्कार मैं डॉक्टर राजिन्द प्रशाद आज एनाई यूएस की डियलेट की कख्षा में आप सभी का हर्दिख श्वागत करता हूं आज हम पाथक करम कोड 502 के अंतरगत सीर्षक अनुसोसिज जंजाती वालकों की शिक्षा पर चर्चा करेंगे आज हमारे साथ डॉक्टर अकलेश कुमार सिक्षा बिद्यापीट साखा बर्दमान मावीर खुला विश्वद्याला कोटा से उपस्तित हैं डॉक्षा आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं जैसा कि आप जानते हैं कि भारत को सोतंतर हुए बहुत बर्स हो गए लेकिन अभी अन्सोसित जनजाती वर्ग के बहुत सारे बच्चे बिद्यारी सिक्षा से बाहर हैं तो आज की सर्चा में हम जानेंगे कि इसके क्या कारण हैं क्या समादान हैं क्या हम कर सकते हैं तो डॉक्साप हमारे भावी सिक्षकों को कि यह बताएं कि अन्सोसित जनजाती के बिद् द्यान देने की जरूत क्यों पड़ गई है धन्यवाद आपका जैसा कि आपने प्रस्थ किया है कि अनुसोचित जनजाती के जो विद्यार्थी हैं उनके सिक्षा पर विशेश ध्यान देने की आ सकता क्यों है तो अगर आप देखें तो आजादी के बाद इतने सालों के अनुसोचित जनजातियों की सच्छी किस्किती में बहुत परिवर्तन नहीं आये हैं पर इस चर्चा पर जाने से पहले हम समिधान में वड़नित अनुसोचित जनजाती की परिवासा पर चर्चा कर लें कि भारतिया समिधान का जो अनुछेत 366-24 है उसमें अनुसोचित ज जातियों रेश उन जातियों रेश जंजातियों के एक भाग या उसके अंदर के उस समू tenant के उद्धान उद्दे safe 341 में अनुची जन जनम्हारी यह हमाना परिवासित करता है अनुची जनजाति को अगर हम लोकूर समिती की बात करें, लोकूर समिती 1965 बनाई गई थी, तो लोकूर समिती ने बड़े अच्छे से अनुसुची जंजाती को परिवासित करने का प्रयास किया है, लोकूर समिती 1965 के अनुसार, किसी समुदाय के अनुसुची जंजाती में सामिल किया जाने के उसके आसपास के अन्य बड़े समुदायों में गुलने मिलने में जीजक दिखना चाहिए और भोगोलिक रूप से वह अलग होना चाहिए साथ ही पिछडापन तो यह जो लोकुर समीति ने बताया कि कौन-कौन सयावस से गुन होनने चाहिए पांच गुणों के आधार पर लोकुर समीति ने बताया कि किसी जाती को जनजाती में रखा जा सकता है पहला आधी गुणों का संकेत, दूसरा भिने संस्कृति, तीसरा आसपास के अन्य बड़े समदायों से घुलने मिलने में जीज़क, चौथा भोगोलिक रूप से अलग और पाच्वा पिछडापन अगर हम जनगन्ना 2011 की बात करें, तो जनगन्ना 2011 के अनुसर भारत में विभिने जनजातीयों की जनसंक्या कुल 10.43 करोड है जो भारत की कुल जनसंक्या का 8.6% बने लगभग भारत की जनसंक्या का 10% जो है वो जनजातीयों की जनसंक्या है और बड़ा दिल्चस्प पहलू ये है कि संपुर्ण जन्जातिय जनसंख्या का लगभग 90% जो है वो गाउं में निवास करता है और इससे भी दिल्चस्प ये जानना होगा कि अनुसुची जन्जातियों की जो भारत में पूरी आबादी है उसकी लगभग आधी जन्जंख्या पांच राज्यों मद्यप्रदेश, महाराष्ट, उड़ीसा, गुजरात एवं राष्थान में निवास करती है साथी ये भी जाने कि भारत के तीस राज्यों में लगभग अलग अलग जन्जातिय समूँ 705 है भारतिय समिधान के अनुसार भारत सरकार ने 6-14 वर्ष के सभी बालक बालिकाओं को निसूल के उम अनिवार ये सिक्षा प्रदान करने की प्रदिवद्दता जाहिर की है और इसे तू रश्टी इस्तर पर लगातार बहुत सारे प्रयास किये जा रहे हैं से आप देखें कि कई प्रात्मिक विद्द्याले खोले गए मद्यान भोजन योजना लागू की गई जो भी तक चल रही है और बहुत सफल योजनाओं में से एक है मुफ सेक्षिक सामगरी वितरंड की योजनाय चलाई जा रही है मुफ्त यूनिफॉर्मादी की योजनाय चलाई जा रही है और इन सब के सकरात्मक प्रोहाद देखे जा रहे हैं परणतु अभी प्रात्म दयालेओं में 100% नहीं हो पा रहा है और उसमें इनका पर्शेन्टेज तो और भी कम है खास करके जश्ए संगु도िय समुग के बालक का परशेन्टेजं के पार्षिन्टेज है उसमें इनका परशेंटेज कम है उप्यूक्त प्रगति जितनी हम उमीद करते हैं उतनी नहीं हो पाई है अब आते हैं कि कौन-कौन सी एसे मुद्दे हैं, कौन-कौन सी ऐसे कारण हैं जिनके चलते अंसूचे जनजाती के बालकों की सैक्षिक इस्थिति अभी तक बहुत अच्छी नहीं हो पाई है पहला तो है कि अनसुची जनजाती के जनसंख्या में अभी भी साक्षरता दर कम है दूसरा स्कूलों में उनका नामांकन कम हो पा रहा है और अगर नामांकन होता भी है तो अक्सर वो ड्रॉप ओट कर जाते हैं बहुत हाइज रपाउट रेट आनसुची जनजाती के बच्चों में जाने के बाद नामांकन के बाद उसके अलावा यह देखाजाता है कि अगर आछा देखे वग्शा है उनका परिक्षा प्रापती अस्तर है वह वह लो घृफ़ अलागि कुछ केसेज में वह बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं लेकिन सामाने तर अगर आउसत देखें तो लो एचीवर देखे गए हैं एक और इसू जो है असफलता का अनुभव कि स्कूल में जाने के बाद बच्चे अनुभव करते हैं कि वह असफल हैं वह सफल नहीं हो पाएंगे और इस डर से कई बार ड्रॉप आउट हो जाते हैं साथ ही अनुसोचे जंजाती के बच्चों में निमनात्मचवी लो लेवल का सेल्फ आइडेंटिटी देखा गया है और साथ ही जंजाती बालिकाओं की सिक्षा की अगर बात करें तब तो इस्तिती बहुत ही देनिये हैं उनमें लिटरेसी रेट भी बहुत कम है जंजाती में में सिक्षि उन्नति कैसे की जाए कैसे उनको अधिक एजुकेटेट किया जाए। में धरा से जोड़ा जाएक उसके बारे में थोड़ा आप कम बताईए इसपे आने से पहले अभी हम्ने उनमडों की number सबसे पहला कारण सबसे बड़ा कारण जो है वह तो गरीबी है कि अनुसुच जंजातियों में गरीवी बहुत ही प्रिवेलेंट है बहुत जादा गरीवी है और इस गरीवी की वजह से वह विद्याले बच्चे जा नहीं पाते कुछ नो कुछ अपनी आजीविका के लिए अ सब्सक्राइब अधिकान सब्सक्राइब होना नहीं चाहते हैं और इस वजह से अगर सिक्षन नहीं हो पा रहा है तो वह वहां से ड्रॉप आउट कर जाते हैं साथ ही सामाजिक व्योजन समाज से तो दूरी है ही है सिक्षक एवं सिक्षक प्रसिक्षण की अनुप्युक्तता भी जो है वह एक बड़ा कारण है सेक्षिक पिष्ड़ेपन का अनसुचे जंजाती के बालकों का इसके अलावा एक और कारक जो है पारिवारिक जागरुकता माता पिता की रूची का अभाव चुकि इसे पहले हमने चर्चा की की गरीबी है अब गरीबी है तो माता पिता की रूची और माता पिता की जागरुकता बच्चों के सिक्षा के प्रति ज़ादा नहीं है और इस वज़ाए से वो क्या करते हैं बच्चे को उदर कहीं काम पे भीज भीज दिया कोई याज यूगा के लिए दिया अदर्वाईश पढ़ने में रूची नहीं ले तो बच्चे स्कूल में जाते हैं स्कूल से बचित रह जाते हैं एक और जो बड़ा कारण है वो यह है कि जहां पे इनका जन संख्या घनत तो है जहां पे किसी एक जन जाती के बहुत सारे लोग रहते हैं वहां पे कई वार विद्याले उपलब्द है ही नहीं विद्याले सुविधाओं का वहां पे अभाव है और जब विद्याले सुविधाओं कावाब है विद्याले सुगम में है नहीं तो फिर ये विद्याले कैसे जा सकते हैं नहीं जा सकते हैं विर्कुल सही कावाब है उसके अलावा अगर कहीं पर विद्याले है तो वहां सिक्षक प्रयाप्त नहीं है फिर एक और जो बड़ा कारख है जैसा कि पहले है हमने चर्चा किया था कि उनके अपनी भासा है अब ऐसे में जब वो बिद्धाले जाते हैं बच्चे तो उनकी मातरी भासा में सिक्षा नहीं दी जाती है यो जोली क्या देखा गया है हमारे देश में कि या तो राज में जो एकसेप्टेट भासा है उसमें सिक्षा दी जाती है या हिंदी और अंग्रेजी इन दोनों भासा में सिक्षा दी जाती है या एक शेक्त्रिय भासा में दी जाती है लेकिन उनकी जो भासा है उनकी जो बोल समाप्त हो जाती है आपने भासा को एक बहुत बड़ा बैरियर बताया है इसको मैं भी मैसूस करता हूं जैसे कि तिरपुरा में रियांग जन जाती है जमाटिया जन जाती है डार्लोंग जन जाती है इनकी अपनी भासा है कॉकबॉरॉक और वहां पर मीडियम है वो है बांगला इंग्लिस जब बड़े होते हैं कॉकबॉर को बोलते हुए बड़े होते हैं जब इसकूल में जाते हैं तो बांगला पाते हैं जिसको जानते नहीं है अब छात्रों के बीच में सेक्शन के बीच संबाद नहीं होता यह बड़ी समस्या है इस समस्य फ़जनाओं की चार्चापूरी के विदयाले केनौं प्लब्जता की बात की है कुछ कई बार बलोक परिशितिय हैं जहान जनजातीय लोग करते हैं कि वहां पे इतनी ही बिद्रोप्टुण और यह नहीं प्रतीत अहता है इसके अलावा कई बार आद्यक हैं जो गाउं हैं कई बार जंजातियों के जो गाउं हैं वो समाने जनसंख्या से बहुत दूर हैं ऐसे में वहां पर विद्याले नए खोलना या उनका संचालन दूरों ही बहुत कठिन काम है और यह भी एक सेक्षिक पिछड़पन का कारण है एक और जो महतपूर्ण बात है इस तो उस अस्तान पे वो अपना जगह चेंज करते रहते हैं आवधिक रूप से कुछ दिन एक जगह रहा लिए फिर कुछ दिन दूसरी जगह तो ऐसे में यह भी एक बड़ा कारण है कि अगर आप मुव्मेंट इतना ज्यादा हो तो बच्चों को विद्याले सुगम में कैस हो सकता है अगर आप एक जगह विद्याले खोलते हैं कुछ दिनों बाद तो वह उठकर के वहां से चले जाएंगे उसके बाद फिर वहां कहां पर रुकेंगे आपको नहीं पता है तो यह भी एक कारण है उनके सेक्षिक पिषड़ेपन का अब आते हैं जैसा कि आपने इस जाए जहां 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 ने विद्याले खोलें साथ ही एक बड़ी चीज है कि सिछख प्रसिक्शन में इनके प्रतिनिद्दृत को बढ़ाया जाए खास करकि अगर उनकी भासा के टीचर रहेंगे अभी जो आपने परस्ण किया था जो शुनस्या आपने बताई थी इत्रिपुरा की जंजातियों की कि उनकी भासा में पढ़ाने वाले लोग नहीं है और उनके कल्चर का एक्जामपल देने वाले लोग नहीं तो इस समस्या का समाधान यह है कि अगर सिक्षक प्रसिक्षण में इनका प्रतिनिद्द बढ़ाया जाए और जहां पे आदिवासी बहुत जिनसंख्या है वहाँ पे उनहीं के समधाय कर जो शिक्षित है उनको सिक्षक के रूप में रखा जाए तो दो चीजें होंगी एक तो उनकी भासा में उनको समझा सकेंगे दे सकेंगे वह उनके कलचर से उपिक्त उदाहरन देंगें दूसरा आदमी जो उनके कि जन संख्या ज्यादा है, वहां पे उसी के समूदा है, कि टीचरों को अपट किया जाए, कम से कम एक दो टीचर तो रखे ही जाए. साथ ही जाती है धारित भेदभाव की सिकायतों पर अगर कुछ सिकायते ऐसी मिलती हैं तो गंभीरता से विचार किया जाए, क्या करी बार वहां बुलिणग च्छोड़ देते हैं, अस्कूल जाना, लोग जो हैं उनको एक अलग नजर से देखते हैं, कि इसका संस्म्क्रित्य अलग है, इसका जारा चीजा अलग है, तो ऐसे में बीचा सिकायत है ऑशा थायशू के जाते, तो आशायश मेहें परे पिज साथ ही एक और जो बड़ी इंपोर्टन चीज है वो है कि विद्यालियों में जो पार्टिसिपेटरी टीचिंग में थट रहे हैं उनका प्रयोग किया जाए अगर पढ़ाने में तो उससे फायदा यह होगा कि जो सामाने जन संख्या है उससे घुलने मिलने में इनको मदद मि सबthankunu एसे केंड़ी लेंग्वेज दूसरी लेंग्वेज उस समुह का लेंगवेज भी सिक्चेंगे और इनकी भासा से परिजह जो है उस दूसखे बड़े सब्सक्राइब हो सकता है साथ ही जितने भी को करिकुलर एक्टिविटीज होते हैं सब में इनका बराबर का सभागिता जो है इनकी जीजक दूर होगी सामाने जन संक्या से घुलने मिलने की और वहां पर आएंगे इसके अलावा सिक्षा से जुड़े सभी वेक्तियों को सम्वेदन सिल बनाने के लिए लगो अधी पाठेकरम चलाया जा सकते हैं और इन वर्गों के जो मुद्दे हैं उनको सिक्षक प् आज बात कर रहे हैं इसमें एक सिक्षक के रूप में जो विद्यार्थी हैं जो हम दरसक हमें देख रहे हैं एक सिक्षक के रूप में उनकी भूमिका क्या हो सकती है यह बहुत महत्पूंध माद्रिभासा में सिक्षण का प्रयास करना चाहिए जितना हो सके अगर पूरा नहीं हो सके तो भी जहां तक संभव हो वहां तक उनकी माद्रिभासा में सिक्षण का प्रयास करना चाहिए दूसरा जो उनकी सिक्षन अधिगम की प्रक्रिया है उसमें अस्थानिय ग्यान का समावेस करें समावेस करने का मतलब कि जब भी आप जैसा कि अभी आप बता रहे थे कि जो भी उदाहरण देते हैं उनकी संस्कृति के नहीं उनकी भोगोली की स्थिति से लें, उनकी आसपास की चीजों से लें, तो एक अच्छा मेसेज जाएगा, उनको एक कोहेशन फील होगा, और वो विद्याले में अपनी उनकी रुची बढ़ेगी, विद्याले आएंगे, पढ़ने में उनकी रुची बढ़ेगी, और उनको कि अगर इनके लोकलिटी इनके जोग्रफी इनके वातावरण का उधारन देगा आप इनको सिक्षित करने का प्रयास करें तो वह ज्यादा प्रवावी होगा यही बात कि सामाजिक सांस्कृतिक ततों का जो है इनके शिक्षन अधिगम की प्रक्रिया में उप्योग करना चाह यह ताकि उनकी रूची बनी रहे और उनका पार्टिसिपेशन जो है विद्द्याले की सभी क्रियाओं में वह बढ़े इसके अलावा कच्छा अधिगम के दौरान उनके लोक सामगरी एक चीज और भी बहुत महत्वपूर्ण है कि प्रतेक आधिवासी समूह का एक स्पेस है लोग कलाएं परचली थे То एक सिखजक होने के नाते आपको चाहिए कि अब भी जब भी आप उनको पढ़ा रहां है को सीखा रहे हैं तो जहां पर भी समभό हो लोग का प्रयोग करें उनको पढ़ाने के लिए उनको बताने के लिए她 grandpa क्bigण जब मकलाओं कर सकते हैं तो जब हो अपने कल्चर से जुड़े हुए उधाहरण देखेंगे अपने कल्चर से जुड़े हुए अक्टिबिटि करने का उनको मौका मिलेगा स्कूल में उनकी रूची भी उनकी समझ भी जादा होगी और उनका जो अधिगम है वो भी बहुत प्रहावी होगा आईए एक नजर डालते हैं कि एक समाज के विभिन सामाजिक संस्कृतिक तत्व कौन-कौन से हैं उनमें सामिल है खान-पान, वेस्वुसा समंधी आदते, मुल्यतता सामाजिक नियम, स्वास्थियम सक्षिता समंधी आदते, जीवन चक्र, जन्म रित्यू, धार्मिक विस्वास एवं विभिन प्रकार के रिती रिवाज तो अगर आप अपने सिक्षन में इन समाज के विभिन सामाजिक संस्कृतिक तत्तों को सामिल करते हैं, जो उस आदिवासी समाज के हैं, उस जिन्जाती समाज के हैं, तो आपका जो सिक्षन है वो प्रभावी होगा और उनके लिए भी लाप्रद होगा एक अध्यापक के रूप में आप ये भी कर सकते हैं कि विभिन पाठह। पुस्तफकों में उनके सामाजिक संस्कृतिक ग्यान को अस्थान दे, उनकी मात्रि भाषा में अगर हो सके तो पाठ्ह पुस्तक को पलब्थ कराएं, शिक्षक के रूप में अगर आपको नजन्ज अब लगईता को बढ़ावा दें जैसे कोई साहसक्षी क्रिया कलाप वगेर आयोजित कर रहे हैं तो उनकी संस्कृती के जंजातियों के समाज की कुछ बेविए क्रियाओं को आप उसमें सहसेक्षिक्रिया कलापों में सामिल कर सकते हैं जैसे आप अगर कोई गयान प्रयुत्ययोगिता का आयो जन कर रहे हैं मान लीजिए तो उसमें यह छूट दी जा सकती है कि वह अपना लोगीत सुनाए नकि जरूरी नहीं है कि ऐसा कोई गीत सुनाए जो कि सबको स कि जुके संझ जो है वह उनके लिए बहुत प्रहावी विधि सुर्ण सावित हो सकता है हमारे देश में जैसा कि हमने पहले चर्चा की कि अधिकांसा सिक्षा का माधन हिंदी अंग्रेजी या राजी की भासा है ऐसे में जबिभिन जंजातियों के बालकों के लिए बहुभ लिंग्वल एजुकेशन की बात चल रही है और इसका सफल प्रयोग किया जा चुका है इसके अलावा बहुभासी सिक्षण एक भासा सिक्षण ग्यानात्मक विकासकारिक्रम है जो जन जाती है बच्चों को उनकी मात्री भासा का मजबूत आधार प्रदान करता है उन्हें ए हैं सब्द पहचान कार्ड या द्रिस सब्द रख सकते हैं जैसे हम बच्पन में बच्चों को सिखाते हैं कि यह एपल है यह सेव की फोटो लगाते हैं और नीचे एपल लिखा हुआ होता है ऐसे ही हम उसकी भासा में और दूसरी कॉमन भासा जो है उनको तुलना करता सिफ्ट हो इसके अलावा है टोटल फिजिकल रेस्पॉंस या टीपी आर का प्रयोग कर सकते हैं टीपी आर का मतलब कई बार ऐसा होता है जैसे हम कहते हैं इधर आओ उधर जाओ छोटे-छोटे सब्दी उच करते हैं किसी भासा वी से इसका और इसके माध्यम से हम भासा सि के उनको कमिनीकेट कर सकता है लगारी दूसरा सिफ्टक इतनी छोटे-छोटे सब्द जो है दूसरी भासा के उनको सिखा करके धीरे-धीरे उनको उनके फर्ष्ट लेंग्वेज से करिंड लेंग्वेज पर ला सकता है तो आज हमने आजए कुक्छा में देखा कि सथस्चन यह सारे हैं इसे उन्नत बनाने के लिए एक प्रात्मिक सिख्षक के रूप में आप उन्हें उनकी मात्रिभासा में सिखाने पर जोर दें सिख्षण के दौरान उनके समाजिक संस्कृतिक संदर्भो का ध्यान रखें और बहुभासी सिख्षण को बढ़ावा दें आज आपने आज की कख्या में सीखा कि अनसुष से जन जाती के बच्चों के एजूकेशन के फिल्ड में पछणने के कारण क्या हैं और इनको कैसे बिद्धियले के अंदर लाया जा सकता है और इनकी क्या-क्या समस्याएं हैं और एक सिख्षक का इसमें क्या योगदान हैं हम इन क्या कर सकते हैं डाक साब आ निशित रुप से हमारे आ जो सिखषक हैं आपके इस वक्तब से बहुत लावान् Iya हम आपके बहुत आवारी हैं हमें मूलब llamand समय कराया आपका बहुत-बहुत धन्यवाद धन्यवाद सर और आप सभी दारतियों को अभी बादन